नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। किसी भी मंगलवार के दिन कीजिए तीन लौंग और सरसों के तेल का ये महा उपाय, जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी आपको हाथों हाथ मुक्ति। हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, मंगलवार के दिन लौंग का प्रयोग आपके जीवन के समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको मुक्ति दिला सकता है। देखिए, कई बार मनुष्य अपने जीवन में ऐसी परिस्थितियों में आ जाता है जहां पर वो बहुत ज्यादा कमजोर पड़ जाता है। कई बार कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो अपने जीवन में ऐसे मोड़ पर खड़े होते हैं जहां पर वो पूरी तरह से टूटने लग जाते हैं। तो दोस्तों, आप खुद ही बताइए, क्या एक मनुष्य को ऐसी परेशानियों से, ऐसी समस्याओं से हार जाना चाहिए या उसको कुछ ऐसे उपाय करने चाहिए जिससे वो अपने जीवन में इन तरीके की दिक्कतों से बाहर आ सके? तो आप लोग भी अपने जीवन में समस्याओं से, परेशानियों से, कष्टों से बहुत ज्यादा टूट चुके हैं तो वेद पुराण में बताए हुए तीन लौंग और सरसों के तेल के उस उपाय को कर लीजिए जिसके बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। यकीन मानिए दोस्तों, आपको साक्षात हनुमान जी की वो कृपा और वरदान मिलेगा जिसके बाद न केवल आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के दुखों से, परेशानियों, समस्याओं से हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि Jyotish Shastra के अनुसार किसी भी मंगलवार के दिन आप तीन लौंग और सरसों के तेल का उपाय करेंगे तो आपको अपने जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों, कहा जाता है कि मंगलवार के दिन अगर लौंग और सरसों के तेल का उपाय सही मुहूर्त पर विधि विधान से किया जाए तो मान के चलिए बजरंगबली जी के आशीर्वाद से आपको आपके जीवन के समस्त प्रकार के संकटों से हमेशा सदैव के लिए मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, हमारे जीवन कई बार ऐसी परेशानियां आ जाती हैं जिसके चलते हम बहुत ज्यादा टूटते हुए चले जाते हैं। राहु केतु की दिशा इतनी ज्यादा बिगड़ जाती है कि हमारे जीवन में सब कुछ खराब होने लग जाता है। जीवन में न केवल धन आना बंद हो जाता है बल्कि धन आने के सारे रास्ते बंद हो जाते हैं। कोई ऐसी बीमारी जड़ लेती है हम लोगों को जिसका हम लोग इलाज करा करा के थक जाते हैं। और अगर आपके जीवन में भी कुछ ऐसे ही परेशानियां चल रही है तो सिर्फ आप मंगलवार के दिन तीन लौंग और सरसों के तेल का महा उपाय लीजिए और हनुमान जी की कृपा आप पर इस प्रकार से बन जाएगी जिसके बाद आपके जीवन में हर दुखों से आपको तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाएगी। आप बार-बार ये जरूर सोच रहे होंगे कि आखिर मंगलवार के दिन लौंग कहीं उपाय क्यों करना है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दे, जो हनुमान जी है उनको लौंग बहुत ज्यादा प्रिय है, क्योंकि जो लौंग होती है वो हनुमान जी के शास्त्र गधे की तरह होती है। इसीलिए कहा जाता है कि हनुमान जी की पूजा में अगर लौंग का प्रयोग नहीं किया जाए तो।
हनुमान जी की पूजा संपन्न नहीं मानी जाती। और अगर कोई व्यक्ति यह चाहता है कि हनुमान जी के सामने उसकी पूजा सिद्ध हो जाए तो उसको भी लौंग का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर कोई व्यक्ति हनुमान जी की पूजा पाठ प्रत्येक मंगलवार को दो, चार, पाँच मिनट निकाल करके करता है तो उस व्यक्ति को अपने जीवन में किसी भी प्रकार के संकट का सामना नहीं करना पड़ता है, क्योंकि हनुमान जी महाराज अपने हर भक्तों के संकट को हर लेते हैं। उनको संकट मोचन भी कहा जाता है और सनातन धर्म में लौंग का अपना एक बहुत ज्यादा विशेष महत्व है। कहा जाता है कि अगर लौंग को खाने में प्रयोग किया जाए, इससे हमारी सेहत अच्छी बनी रहती है। और तंत्र शास्त्र के अनुसार अगर आप लौंग का प्रयोग हनुमान जी के सामने करेंगे तो आपको साक्षात हनुमान जी का आशीर्वाद मिलेगा ही मिलेगा, जिसके बाद आपके जीवन की कैसी ही मनोकामना हो, जैसे लंबे समय से जो आपकी नौकरी नहीं लग रही, नौकरी लग जाएगी, बंद पड़ा बिजनेस चल पड़ेगा, जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। न केवल धन ही आएगा बल्कि धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे और आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको हनुमान जी की कृपा मिलेगी और आप उस काम में कामयाब हो जाएंगे। इसीलिए दोस्तों, इस वीडियो को न केवल अपने लिए बल्कि अपने परिवार के भले के लिए लास्ट तक, अंत तक दिखेगा। और अगर आप भी चाहते हैं कि हनुमान जी का आशीर्वाद आपके और आपके परिवार पर सदैव बना, हनुमान जी के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, कभी भी आपको अपने जीवन में किसी भी प्रकार के संकट का सामना ना करना पड़े, पूरी विश्वास और पूरी सच्ची श्रद्धा के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत का तुरंत लिख दीजिए हनुमान जी महाराज की जय, जय श्री राम। और दोस्तों, अब जो हम आपको लौंग के उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं, इन उपायों को आपको तंत्रशास्त्र, Jyotish Shastra से बताने जा रहे हैं। हर उपाय को करने की एक मुहूर्त है और मुहूर्त पर अगर आप इन उपायों को करते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, इन उपायों का पलट करके आपको शीघ्र अतिशीघ्र लाभ मिलेगा और आपके जीवन में आप फिर कामयाब होते ही चले जाएंगे। इसीलिए आपसे निवेदन था कि अभी तक अपने वीडियो लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर चाहते हैं कि हनुमान जी की कृपा से आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से आपके जीवन में इतना धन आए, फिर आपको धन की कमी ना हो, तो ये महा उपाय कर लीजिए। आपको क्या करना है, आपको एक मिट्टी का दिया लेना है।
मिट्टी के दिए में आप लोगों को सरसों का तेल भर लेना, एक सिंदूर की डिबिया लेनी है, लाल सिंदूर की डिबिया ले लीजिए। किसी भी मंगलवार की सुबह नहाए धोए, नहाने धोने के बाद लाल कपड़े पहनेगा, क्योंकि जी को लाल रंग बहुत ज्यादा प्रिय होता है। और आपको ये सिंदूर की डिब्बी और ये सरसों के तेल का दीपक लेकर के हनुमान जी के मंदिर जाना है। हनुमान जी के मंदिर जाइए, आप लोग इस सिंदूर को इस तेल में भिगोकर के लेप बना लीजिए और इसी का लेप हनुमान जी को लगा दीजिए। आप थोड़ा सा लेप बचा करके लाए, आप अपने घर पर आपकी जो तिजोरी है, आपकी जो अलमारी है या व्यापारी है, बिजनेस स्थान पर जहां से पैसे का लेन देन आप करते हैं, इसी लेप से समस्तिक का निशान बना दीजिए। इतना अगर आपने किसी भी मंगलवार के दिन कर लिया, आपके जीवन में कोई ऐसा दोष था जिसकी वजह से आपके पास पैसा नहीं आ रहा था, वो दोष हट जाएगा और आपके जीवन में पैसे आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। जो आपके पास पैसा आएगा वो रुकेगा भी, टिकेगा भी, उसमें वृद्धि भी होगी। तो सबसे पहले उपाय हमने आपको बता दिया। दूसरा उपाय कर्ज मुक्ति का महा उपाय। दोस्तों शायद ये बात आपको ना पता हो, कहा जाता जब भी एक व्यक्ति कर्जा ले लेता है उसकी रातों की नींद गायब हो जाती है, वो खाना तक ठीक से नहीं खा पाता है। कर्ज मुक्त जीवन ही सबसे खुशहाल जीवन होता है। और अगर आप भी उन व्यक्तियों में से हैं जिन्होंने कर्जा ले रखा है और अब आप बड़ा परेशान है, तो आपको क्या करना होगा। प्रत्येक मंगलवार को सुबह उठिए, नहाए धोए, लाल कपड़े पहनिए। आपको एक सरसों के तेल का दीपक लेना है, तीन लौंग लेना है, हनुमान जी के मंदिर जाइए। जी के मंदिर जाने के बाद इस दीपक को जलाए। दीपक जलाने के बाद इसमें आपको तीन लौंग डाल देनी है। आपको हनुमान जी के सामने ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। आप मान लीजिए आपको हनुमान चालीसा भी नहीं आता है तो आपको क्या करना होगा, एक हजार आठ बार ओम हनुमते नमः हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों। ओम हनुमते नमः जो बजरंगबली जी का बीज मंत्र है, इसका जो आप करना है, क्योंकि बजरंगबली जी को एक हजार आठ हो गया, एक सौ आठ हो गया, इस तरह के जो अंक होते हैं बहुत ज्यादा प्रिय होते हैं। इस तरीके से आपको उपाय करना है जब तक आपका कर्ज नहीं खत्म हो जाता है। और यकीन मानिए हनुमान जी की कृपा से आपका कर्ज पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। तीसरा उपाय है दोस्तों मंगल ग्रह को मजबूत करने का महा उपाय। दोस्तों शायद ये बात आपको ना पता हो, जिसे व्यक्ति का मंगल ग्रह मजबूत होता है वो गलत निर्णय भी ले लेगा, गलत निर्णय से भी उसका फायदा पहुंचेगा। मंगल ग्रह व्यक्ति का भी मजबूत होता है, उस व्यक्ति को जीवन में कभी भी कामयाब होने से कोई नहीं रोक पाता है। और आप चाहते हैं कि आपका मंगल ग्रह सदैव आपका साथ दे, आपका मंगल ग्रह है इतना मजबूत हो जाए फिर आपको किसी भी संकट का सामना या किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े, तो आपको क्या करना होगा, आप लोगों को प्रत्येक मंगलवार को कम से कम 250 ग्राम गुड़ ले जाकर के हनुमान जी के मंदिर में दान करना होगा। अगर आप ये प्रत्येक मंगलवार को करना शुरू कर दें तो मान के चलिए हनुमान जी की कृपा आप पर सदैव बनी रहेंगी और आपका मंगल ग्रह सदैव आपका साथ देगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन का जो आपका दुर्भाग्य है वो आपसे दूर हो जाए और आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर दें तो ये उपाय कीजिए जो आपको हम बताना रहे हैं। यह हम आपको तंत्रशास्त्र के अध्ययन नंबर चौवन से बता रहे हैं। इस उपाय को आपको कैसे करना है बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए, आपको लेना है काला धागा। काला धागा लेने के बाद आपको लेना है सरसों के तेल का दीपक। एक दीपक ले लीजिए, उसमें सरसों के तेल को डाल दीजिएगा और आपको मंगलवार की सुबह से लेकर के सूर्यास्त के बीच में हनुमान जी के मंदिर जाना है। हनुमान जी के मंदिर जाइए। आपने जो काला धागा है इस पे इसको पूरा सरसों के तेल में डाल दीजिए और इसको रख दीजिए हनुमान जी के दाएं चरण के पास। अब आपको वहीं पर 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है या 108 बार 1008 बार ओम हनुमते नमः का जाप करना है। बस इतना आपको करना है। अब आपको क्या करना है, ये जो काला धागा है ये हनुमान जी के ऐसी जगह से लगा लीजिए। ऐसी जगह लगाएं जहां पर हनुमान जी को सिंदूर लगाया गया हो। सिंदूर धागे में लग जाएं और इसी काले धागे का आप लोगों को धारण कर लेना है अपने दाएं हाथ में। इतना उपाय अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन कर लेते हैं, आपका दुर्भाग्य सदैव के लिए आपसे दूर हो जाएगा और आपका सौभाग्य आपके साथ हो जाएगा। आप जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय में इससे आपको फायदा पहुंचेगा। इसी प्रकार से अगर आपका बिजनेस चौपट पड़ा हुआ है, आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान, आप चाहते हैं कि आपका बिजनेस चल जाए, तो यह उपाय कीजिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं। आप एक ही मंगलवार को एक सरसों के तेल का दीपक लेना है, तीन लौंग लेना है और एक लाल गुलाब की माला लेना है। हनुमान जी के मंदिर जाइए, सरसों के तेल का दीपक जलाए, उसमें तीन लौंग डाल दीजिए और ये लाल गुलाब की माला हनुमान जी को चढ़ा दीजिए। इतना उपाय अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन कर लेते हैं तो आपका बंद पड़ा बिजनेस हनुमान जी की कृपा से चल जाएगा। आप मान लीजिए दोस्तों, आपको किसी ने जकड़ लिया है जिसका आप इलाज करा करा के थक गए, तो आपको क्या करना होगा। देखिए, हनुमान जी को बूंदी के लड्डू बड़े ज्यादा पसंद है। अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन आधा किलो बूंदी का लड्डू हनुमान जी को ले जाकर के भोग लगा देते हैं तो मान के चलिए जिस बीमारी से आप लोग जूझ रहे थे उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।